तो भाई जैसे ही यूट्यूब पर चैनल बनाया जाता है, दिमाग में एक चुल रहती है कि भाई कब ये Monetize होगा, कब इनकम हमारी स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन उसके लिए हमें सीखना पड़ेगा कि भाई Monetize कैसे करते हैं, एडसेंस कैसे क्रिएट करते हैं। आज की वीडियो आप ही लोगों के लिए है, पूरा प्रैक्टिकल ट्यूटोरियल समझाने वाला हूँ कि भाई 2022 के अंदर आप कैसे चैनल को Monetize करोगे, क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है, नया एडसेंस कैसे क्रिएट करना है, सब कुछ क्लियर कर दूंगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, क्योंकि यहाँ पे यूट्यूब से रिलेटेड हेल्पफुल वीडियो डालता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ योगी योगेंद्र और आप देख रहे हैं क्रिएटर गाइड। तो दोस्तों ये एग्जाम्पल के लिए हमने एक चैनल लिया है रॉबिन डिजाइनर। यहाँ पे आपको मैनेज वीडियो पे क्लिक करना पड़ेगा। सबसे पहले आप इस पे क्लिक करें और ये आप डेस्कटॉप लैपटॉप यूज़ कर सकते हैं, और मोबाइल में यूज़ करें तो गूगल क्रोम में डेस्कटॉप वर्जन यूज़ कर लीजिएगा। साइड में आपको यहाँ पे मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो ये पेज आपके सामने आएगा, ग्रो विद यूट्यूब। यहाँ पे आपको चार चीज़ें दिखाई देगी। पहला है 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने चाहिए, 1944 हो चुके हैं। 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होना चाहिए, वो ज़्यादा हो चुका है। टू स्टेप वेरिफिकेशन एक्टिव होना चाहिए और कोई भी एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आप अप्लाई करने के लिए रेडी है, अप्लाई कर देंगे। अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे, चैनल मोनेटाइजेशन में ये हमको पहुंचा देगा। यहाँ पे स्टार्ट का जो ऑप्शन है फर्स्ट स्टेप पर, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये फॉर्म हमारे सामने ओपन हो जाएगा। इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे नीचे चेक बॉक्स में टिक कर देंगे, यानी हम एक्सेप्ट कर लेंगे इनकी जो भी कंडीशंस है। और यहाँ पे जो एक्सेप्ट का ऑप्शन है नीले कलर का, इसको भी आप क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे पेज यहाँ पे रीलोड होगा, थोड़ा सा टाइम ले सकता है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लिया इन्होंने और फर्स्ट स्टेप हमारा डन हो गया। अब आती है सेकंड स्टेप की बारी, sign up for AdSense account, यानी हमें एडसेंस के लिए साइन अप करना है। यहाँ पे भी स्टार्ट का आपको ऑप्शन मिलता है, इस स्टार्ट के ऑप्शन पे आपको जो है क्लिक कर देना है और पेज यहाँ पे हमको एक और नया पॉपअप दिखाई देगा। पॉपअप में तीन चीज़ें हैं, ध्यान से समझ लीजिएगा। पहली जो चीज़ है यहाँ पर है I have an existing account, पहले से एडसेंस अकाउंट है, ये तो है फर्स्ट। सेकंड जो ऑप्शन है वो है कि भाई आपके पास कोई भी एडसेंस अकाउंट पहले से नहीं है। और तीसरा है भाई मैं तो इसके बारे में जानता ही नहीं हूँ। तो पहले से जो एडसेंस अकाउंट होते हैं उनके बारे में पहले बात कर चुका हूँ कई वीडियो में। आज हम नया एडसेंस बनाएंगे तो सेकंड वाला जो ऑप्शन है इसको चूज करेंगे और यहाँ पे आप देख रहे हैं कंटिन्यू ब्लू कलर में, इस पर आप क्लिक कर देंगे और नया एडसेंस क्रिएट करेंगे। क्लिक करने के बाद ये हमें, अ, हमारी मेल आईडी दिखाएगा, जितनी भी कंप्यूटर में हमारे लॉगिन है। तो जो भी मेल आईडी से हम एडसेंस बना रहे हैं हमें उससे ही साइन इन करना है। इसके बाद यहाँ पे गूगल एडसेंस का साइन अप फॉर्म हमारे सामने ओपन हो जाएगा। इसके बाद पहला जो ऑप्शन है ये पूछ रहा है कि भाई जो भी एडसेंस के अपडेट होते हैं वो आपको चाहिए मेल पे नहीं चाहिए, तो हम इसको यस ही कर देंगे क्योंकि अपडेट तो हमें चाहिएंगे, इंफॉर्मेटिव होते हैं। इसके बाद, अ, सेकंड जो ऑप्शन है वो यहाँ पे हमें अपनी जो कंट्री है वो सेलेक्ट करनी है। तो आप जिस भी कंट्री में रहते हैं वो कंट्री आप सेलेक्ट करें। अब हम इंडिया में रहते हैं तो हम यहाँ पे इंडिया ही सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद वापस से एक फॉर्म ओपन होगा और इस फॉर्म का भी सेम फंडा है भाई। आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और आप पढ़ना चाहें तो पढ़ भी सकते हैं, तो पढ़ता कोई नहीं है। आप सीधे सा क्या करें, जो चेक बॉक्स है ना इस पर टिक कर दें।
ये वाला जो चेक बॉक्स है इस पर टिक करने के बाद क्रिएट अकाउंट पे यहाँ पे ब्लू कलर में बटन दिख रहा है, इस पर आपको जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ये पेज फिर से रीलोड होगा। पेज रीलोड होने के बाद कस्टमर इंफॉर्मेशन की बारी आती है। यहाँ पे क्या करना है, देखिए यहाँ पे हमें अपनी इंफॉर्मेशन डालनी है, लेकिन सबसे पहले जो अकाउंट टाइप है ना उस पर बहुत ध्यान से देखना है। यहाँ पे ये है अकाउंट टाइप, इंडिविजुअल अभी लिखा रहा है, इंडिविजुअल बिजनेस, यहाँ पे दो होते हैं, हमें इंडिविजुअल ही रखना है। बहुत लोग बिजनेस कर देते हैं, बाद में पछताते हैं क्योंकि चेंज नहीं होता। उसके बाद आपको नाम, एड्रेस सही सही डालना है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट में है वो आप डाल दीजिए, पिन कोड भी डाल दीजिए, स्टेट डाल दीजिए, फ़ोन नंबर आप चाहे तो डाल सकते हैं, और बाद में सबमिट आपको नीचे कर देना है। तो चलिए यार मैं पहले कंप्लीट कर लेता हूँ, उसके बाद बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारी डिटेल्स अपनी फिल कर दी है। अब मैं सबमिट का जो बटन है ब्लू कलर का, इस पर क्लिक कर दूंगा। तो मैं चलो क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करते हैं, ये जो पेज है यूट्यूब की तरफ रिडायरेक्ट होता है, तो यहाँ पे अपने आप हो जाएगा। और आपको जल्दी चाहिए तो आप रीडायरेक्ट बटन पे भी जो है क्लिक कर दीजिए। मैंने क्लिक किया और ये हमें यूट्यूब के मोनिटाइजेशन सेक्शन में पहुंचा देता है। अब यहाँ पे क्या है, पेज रीलोड होगा, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो यहाँ पे एडसेंस जो है हमारा प्रोग्रेस में, एडसेंस जब अप्रूवल मिल जाएगा तो तीसरा स्टेप जो है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा, रिव्यू में चला जाएगा हमारा चैनल। कुल मिला के एक तरीके से हमने मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दिया है। अब यूट्यूब इसको रिव्यू करेगा, एडसेंस अप्रूव होगा और हमारा चैनल को मोनेटाइज कर दिया जाएगा।
तो दोस्तों I think अब क्लियर हो गया होगा कैसे एडसेंस क्रिएट करते हैं, कैसे Monetize करते हैं, सब कुछ क्लियर कर दिया मैंने इस एक ही वीडियो में। वीडियो पसंद आई है ना, लाइक शेयर करो, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करो, ऐसे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।